तो आज हम दिस्टी के पार एक तरने जा रहे हैं विडियो का टाइटल है पाकिस्ताने हिंदू विजट साइग बाबा मंदर शिर्दी महराष्ट्रा इंडिया पाकिस्तान कुंप इंडिया विने कबूर मैं मजुद हूं महराश्रा अचान में और माराशा से मिलाव शिर्दी यहां मुंबई ना का बस्टॉप वाइल शिर्दी हाई फ्रेंड आप सबी के सौागत है आज के नए वीडियो में सौ फ्रेंड इस फुक्त मैं मजूद हूं माराश्या में और माराश्या से मैं आया हूँ शीर्णी जाएबाबा मंदिर के दर्शन करने के लिए तो आप लोगों को भी मंदिर के दर्शन कराने की पूरी तो आप लोगों को वीडियो में बताने वाला हूं तो आप लोगों ने वीडियो पूरा देखना है तो नासिक से ही मुंबई बस स्टॉप से जो हो आपको बस मिलेगी शिर्णी के लिए 200-300 प्रेटिकट होगा और यह है बस्टैंड यह है मुंबई ना का बस्टॉप और इस अब यह मुझूद है शिर्णी में और नासिक तर शिर्णी में आने के लिए आपको सिर्फ तीन घंटे लगते हैं अगर आप बस के थुरू आते हो तो बस का रेंट भी तकरिए काफी कम है 500 रुपर में आप आराम से यह आप यहां पर रूम बगर भी मिल जाते हैं लोगोंने बने रहना है आप लोगों को बिद्शन करवाने की पूरी कोशिश करेंगे होटल से बाहर आ चुके हैं बस वॉकिंग डिसेंस पे ही मंदीर है तो हमने मंदीर के पास में होटल लिया था था कि हमें सुबह जो जाने में असानी हो और काफी सारे होटल कियां पर ह अगर आके रह सकते हो बस्ते की दूरी पे जो ऑवो मनेर मज sought helemaal कर रहा है तो आना चाहते जाएकuldade अचाने में ना दरट है अ मनेरा इ Ond ही नहीं है बट सुनने में काफी अच्छा लग रहा है तो अभी मैं मार्केट में पहुंच चुका हूँ तो गाइज यहां पर जगा जगा जो है आपको परसाद के स्टॉल मिल जाएंगे जहां से आप परसाद पर्चेस कर सकते हो और यह देखें काफी जो मंदिर से सब्सक्राइब बाबा की मूर किया वगरा कितने की मूर्टी एक बीस रुबे की अच्छा और इस तरफ देख सकते हैं मेला हैं ट्राइफ फूट्स वगरा बेच रही हैं और सबसे खास बात यहां पर सिर्फ आप परसाद लो और अपना सेल फून और जूते वगरा यहां पर जमा करवा सकते हो और और सबसे पहले मैं जो हो एल सीडी के थुरू आप लोगों को साही बाबा के दर्शन करवाता हूं और यह है मंदिर और चलते हैं आगे सो गाइस कैमरा बिल्कुल अलाव नहीं है मंदिर के अंदर और इस तरफ जो हो सामनी मूबाइल लोकर है वहां पर मूबाइल जमा करवाना पड़ेगा और पास में जो अगर चपल स्टॉल है वहां पर आपने जूते पगर जमा करवा सकते हो और इस तरह से एकज़ट होने और इस तरह से सामने जाएंगे तो आपको इंट्री गेट मिलेगा गेट नमबर सैवन के थुरू आप इ इस दो सो पे करना पड़ेगा और बक्ती निवास के लिए जो आपको 500 रुपे तक जो पे करना पड़ेगा तो यह थे डिटेल तो अब चलते हैं फ्रेंड्स आगे क्योर और इस तरह देख सकते हैं यहां पर जगा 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 लड़ू पर साथ सेल्स काउंटर हैं जो एक कैमरा बिल्कुँ अलाओ नहीं है तो इसलिए आपको अपना कीमति समान वगर यहीं पर रखके जाना पड़ता है और यहां पर देख सकते हैं लड़ू पर साथ का काउंटर है और दूसरी सेट पर जो है वो छे और साथ नंबर गेट है और छे नंबर जो वी आइपी पासि करके बाइर आ चुके हैं काफी अच्छे तरकी से दर्शन हो गए दर्शन करने में हमें सिर्फ तक्रीबन एक घंटा लगा क्योंकि आज बीड़ बुक काफी कम थी और लेकिन मंदर के अंदर जो कैमरा ले जाना बिलकुल अलाओ नहीं सेल फून भी अलाओ नहीं तो आप जो है सेल फून अपने रूम पे छोड़के जाएं या फिर यहां पर लॉकर्स वगरा मिल जाते हैं जहां पर अपने कीमती समान रख सकते हैं तो उसके अंदर आप अपना समान रखें और दर्शन वगरा कर लिए बहुत भी बढ़िया लगा और परसाद भी ले लिया तो गाईज यह था यहां का व्यों काफी अचहा लगा तो गाईज़ चलते हैं आगे लेंसों बीद अब आ CHके हैं दहूर का माई की तरफ टुछा करने और छेमान अपर द्चार करते हैं जो कि एक प्रणी मत से दूआ करती थी और इसका नाम जो दौर धागा गया था तो इसक कि सकते हैं काफी खुब सब्सक्राइब है हम पहुंच चुके हैं हनुमान जी के मंदीर जहां पर जो साही बाबा राक करते थे और इस मंदीर के अंदर जो साही बाबा कहा जाता है कि पुझा करते थे और यह मंदीर काफी प्राचीन और काफी प्राना मंदीर है तो यह हमारे बजरंग बली जी चैए बजरंग बली तो अभी हम आ चुके हैं एक मार्केट की तरफ और इस तरफ से हमने जो वो एकजट किया था गेट नमबर चार से तो अभी हम जाने वाले हैं आगे की और यहां बहुत देख सकते हैं सेलफी पॉइंट है और पास में एक उपसुर सा प और सामने ही पार्क है सिरी साई पालकी गार्डन पार्क में इंटर होते ही सबसे पहले आपको जो बड़ी सी साई बाबा की मूर्ती दिखाए देगी और फ्रेंस कहा जाता है कि साई बाबा 1858 में शेड़नी में आये थे जब उनकी उमर सिर्फ 16 साल थी और वो एक बारत के रहे थे और उसके बाद वो हमेश्या के लिए जो शेड़नी में रुक गए और शुरु शुरु में वो एक नीम की पेड़की निचरहा करते थे उसके बाद उन्होंने एक पासम मस्ज़े थी जिसका नाम दौर कमाई था वहां पे रहना शुरू किया और साई बाबा ने ही चुक्के हैं खंड़ोबा मंदिर दो देख सकते हैं उपर लिखा है और यहां पर प्यारती की समय हो रहा है और यह वह जगाह है जहां पर माल साइब पती ने साहिब आपा को आओ साही कहकर पुकार रहा था और उसी दिन से जो सफ़ाह का नाम सभाबा पढ़ गया तो हम इ fır हो जाना है तुछ यूहिक ऑंचो को 40 हूभ अम्यों चोने चोने श्रीज़ भग ऑन-गा सब्सक्राइब इस द fuss będę लाइए किसा さई किसी से बात कर देऊ ंद। हम्यशा परेश्वर का नाम समरन करो यह वह फोटो है यह जो खोटो है बाबा के साथ रहते महल सबदी को परम ध्यान प्राप्त हो चुका था एक बार किसी काम से दूसरे गाउं जा रहे थे तो जान पर दोस्ट चडिया बेटी सी तो बते करने लगी यह जो गाउं में उस्टा है खाना है इसमें पॉल्जा नहीं अगर यह लोग खाना खते तो मर जाएगी यह बाथ सुनते हैं महल सबदी दौर के बाबा के पास गई बाबा को बता रहा मैंने इसा सुना बाबा बोले जाओ उनका जान बच आये यह खाना रोग दिया इनकी जान बच गई गुलवां की दिन बाबा को लेंकि नाचते गाते गुमा लेंके अभी बाबा की पार्डी देगल्टी फंडोगा कउस्टव अगनी में इसे चलने चार्ड़ हुआ दिनेके लेके लेंके दिनेके, नाश्यों में चोर लोग आया, जूटने के लिए, वैसे महालसा पती ने हल्दी हिया, जय खंड़ोगो बोलके उनका अपड़ डाल दिया, उनका बदन जनले लगा, चोर लोग भाग गए, यह को पड़ा है, 15 अक्टोंबर 1908 उस लोग बाबा अपना शरीर चोड़ के चले ग होएं, कहां कि देखो, है मैं मेरे, मैं भीमार हूँ, मैरी शरिलो रक्षा करते हैं, जरी दिन अइसा आलो अप मेरी शरिंतोंबर 19192 तो जर तो तो यह को होट्ए, आखनी बाबा मेरे कहां। जब भी आप लोग शिर्टिया आओगे जूप दीब जाया आप सभी लोगों का खल्लार होगा ऐसा चिर्वास दिया साही राम, साही राम इस मंदिर के दर्शन करके बहुत ही बढ़िया लगा और सामने ही यहां पे एक बर्गत का पेड़ है और इस पेड़ के बारे में कहा जाता है कि यह पेड़ जो साही बाबा के टाइम का पेड़ है और वर्गत का पेड़ है और इस पेड़ के नीचे जो छोटा से एक मंदिर भी बनाया हुआ है तो देख सकते हैं पेड़ काफी पुराना है तो यहां पे जो टोकन पचास रुबे के मिलता है जिसमें आप विये भी तरके से खाना का सकते हो और यहां पे हॉल के अंदर जो काफी साफाइस दिख रही है और खाना यहां पे सुना के बहुत दार टेस्ट ही हो तो आप जब यहां तो परसाद एक पाज जरूर टेस्ट करें तो यह देख सकते हैं गाईस अपनी ठाली लग रही है जिसके अंदर काफी सारी आटेम है और यह था परसाद धाल फ्रेंड्स मंदिर में दर्शन करें के बाद अभी मैं आ चुका हूं रूम बे तो यह अपना रूम है और यह मेरा बैग है और रूम देखने में काफी साफ है और असानी से रूम जो आपको मिल जाता है शेडने के अंदर यह रूम पड़ा सिर्फ 500 रुपे में और काफी अच्छा रूम था तो अभी चेक आउट करने का टाइम हो चुका है अभी हम आ चुके हैं साई हैटिज विलेज जिसे ओल्ड शिड्नी भी का जाता है तो यहां पर आपको आने में कोई दिक्कत नहीं होगी आप राम से यह यहां पर आ सकते हो और यह पूरा का पूरा गाउन जो आटिफिशल तरीके से बसा रहा हुआ है जिसके अंदर जो साई बाबा की जिंदके के बारें बताया है कि पहले के जमाने में किस तरह करते थे लोग किस तरह से रहते थे तो अभी मैं जा रहा हूं टिकट काउंट के हैं और चलते हैं अंदर की तर तो देख सकते हैं काफी खूब सब तरीके से जो विलेज को बना के रखा हुआ है यह देखें यहां पर लोग जो बातें कर रहे हैं और ऐसे लग रहा है जैसे हम पुरानी शिड्नी के अंदर आ चुके हैं तो यहां पर पूरी डिटेल के लिखा हुआ है पहले किस तरह के बरतन वाकते थे किस तरह से लोग मिल जुलके रहते थे तो यह देखें साही बाबा की जगा-जगा मूर्टियां बनाई हुए है ऐसे लग रहा है जैसे हम पुरानी शिड्नी के अंदर ही चले के जैसे हम सीरियल में देखती हैं तो सेम पर तो तरीके से जो इस विलेज को बनाया हुआ है तो आप यहां पर जब इशिड्नी में आए तो यहां पर विज़र जरूर करें आपको बहुत ही अच्छा लगेगा अजिर्णर लिच बिलेज जैसे निका ओर इसे जीड़े और जोनी टौश सीरे टीज कर जारा चाहरा और यहां अजिकशबर गयर想ście यह तो यहां पर काफुर बचे आते हैं आडविंस्टर अगरदे करने करें के लिए तो आवारां यहे इडली और यह इडली है जिदी यह कौशी सब्री है सामबर है यह कोकुनट की चट्टी है क्या हुआ अच्छा टेस्ट है गई सामबर अक्सर चटा मिठा ही होता है तो वह ऐसे ही है वड़ा पाव आशका है और यह पाव है यह बड़ा इसको आसे पोलते हैं पहले इसके अंदर रखते हैं और ते प्रेस कर दूँए ऐसा बन जाएगा वह यह पर टेस्ट करता हुआ तो आपके टेस्टी है घरम घरम भी है यह चपनी अच्छा टेस्ट है तो फ्रेंश करते हैं फिर मिलते हैं इस यह होटल और यह यह आपके खाने हैं फ्रेंश अब इस चीनी से जाने का समय हो चुका है तो इस वीडियो को यहीं प्रेंड करते हैं फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए आप अपना ख्याल लखें अस्ते रहें मुस्क्राते रहें पुश्या बड़ा लिए अपना अपना इस चीनी वीडियो थी जिस तरह साहीं बाबा की स्टोरी बताई जा रहे थी अब तो बैसाब ना एक थोड़ी थी ओज़त में क्रियोश्ट्री हो जाती है के पूरी डेल जानी को एक मन कर रहा है कि वह इनके बारे में थोड़ा था नालज़ वाला जि इस शुरुवात में मैं ना यह सोच रहा था बैसा बगवान के इतने अवतार हैं उनके तो भी हमने फोटो देखे हुए हैं यह मतलब साहीं बाबा इंसान थे ना उनका मंदर और उनकी पूजा मैं मुझे वह ना खमज में नहीं आया है कि वह उनकी लोग जो पूजा करें उनका मंदर बना है जीव लगा लेकि वह उनके काम ही ऐसे हैं कि लोग जो इसके काम आप अच्छा था था उसके दर शेंके लिए और जो लिकत में हो गये और इसको देखर पूछ लोग सीधे रस्ते पर भी आ जाएं उनके स्टोरियां इसके बाही किरें ने ने काम किया ब बागी बागी जो इंतजाम आप के दिखे ना मंदिर के इस तरह आँ जाए है ना जाहे ना जाहे लिए जीद देखने को मिलते कि वह भाज बड़ आ है इस तरह की रस्ते बने हुए है आट दस्ट कोस्त गेट हैं और इंतजामात अच्छे से तैंट अए इस ने को इनके प अगर इस तरह का यह सिस्टम ना तो भाई सब काटने वाले फैसे निकल रिकल रखते हैं रहा है आधारों के तार उपके लिए लिए कर दो पता है कि यह आवां की भी रुक्ति है इस के अंदर कुछ भी किसी के हमारा भाई सब्सक्राइब भाई वह भाई वही चीदे रखी जाती हैं कि जो अंदर मंदिर के अंदर अलाव जाने वहां पर उन्होंने बना रखे हैं जम्हा करवानी पड़ती है उन्होंने रख लेनी है एक तो वह सेफ हो गई है अब भाई कीमती चीज में क्या आ जलता है जो जो पैसे तोड़ी उदर रख रहे हैं वह उसमें मुबैल सब्सक्ष्टा पेसे और मेले को सुसी है जो जानाने इन्दर रख लेहों लेगे हैं अब भी अप्टॉने में वहाला शेड़ने के जैने टो माल की हैं, टोटल की टोटल साइना होगा है सब में एक सदा की छुपा हुआ है एक स्टोरी है मेरी रिप्रेशन कर दिया है वैसे हैं कि सिंदगी के ऊपर एक बंदा भी की बिनाया रहा है मतरु हुक्म होगा बताईए का जरूर को एची से वीडियो ना जिसमें पूरी डिटेल हो कि साही वैपा कहा से चले हैं, किस तरह जुझे कुझे कुझे कुछ इंसानीत के रिये किया क्योंकि आज इतनी दुनियों को मानने वाली है और एक जगा पर दिखा होगा कि उनकी जो पीडियों के लोग हैं सच्छा आता उठीको आंग कुछ ने कहती है और ने तो भई सुलह हैं आज को सही अब ही तक देखा सुलह पीडियों कहते हैं को ना पूँख में पर देखा हैं मैं ने पर देखा पीज़ वेशिया लोग करते हैं वो कोईलों पे चलते हैं, दंगे पंगे वैसो तो लोग आज के मुभबत में भी आगारे हाथ में पकट लेकते हैं हमारे गाओं में लड़के हैं जिन्दा में सारे अग्धार्मिक चीज़ होती है भई दो ने वो जांती कि लिए जाया है अगर वह प्रिक्षा ने जाती है तो आज कियो नहीं प्रिक्षा ले जाती है पता जल जागा कि जूटा है यह चीज़ की जाई अगर किसी बाई को नालज हो तो दरूर शेर कीजिएगा लेकि वहां पर भैसाब उनों ने हिसाइन बापा के तरबार में बरक्रश बहुत जादा था और एक अची चीज़ देख रहे हैं कि भई हर तबगे का लोग जो है वहां पर आ सकते हैं अमीर और ग्रीज़ दोनों कि यह कि वहां पर जो है दो आज स्वाइल एक करे देख रहे हैं अर्षपास के अर्वट इट हैं शुपियर में ने हम तो चीज़ चाहां तक तो यह तो फान्सों पान्सों जाहा हैं शुपीसा करोंकि खाना थे उन्षज़ उन्ता उन्हां तो यहांना ने तो मर्यादी के प्रेट निली हमारे यहादों और भड़ा है जब और जब गया तरह चार दार, पांच ज़ार, शेयर दार अज़ बेड़ा है। इतने का कमरा मिलता है। तो ओर ते खाना भी बहेंगा। अच्छा भी बहेंगा। तो ओर वी बढ़ी बाई है। इस मामले में प्रे भी वह रहा था। मैं देख रहा था मूर्ती कादयादम की के बनी बनी थी और वह अजीब हो गरीं उसी मनीए। मैं अच्छा मिन्यादम को किसी ने खाने ही नहीं दी तो भी वाद है। और सही बाद है। तो निच्छे की बाड़ी छोटी है, वो एक इसाल जो था इस्ट्रुक्चर भई, यह मूर्थें कितनी देखी, तुम्हें लगेगा भईशाब एक इलेवा उस मूर्थी के अंदर जाते हैं, तुम्हें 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 लगेगा भईश्टी करने वाली बात है, वो ऐस कि इमाम अगया स्केट में उनकी ने खिलाडी जोश्ट समाज यूनिया इस तरह उनकी, उसके आख में इस तरह हाकी थी, इस तरह तस्वीर बढ़िए थी, वो आगए थे बाल राकी उठागे लेगा, तो वो उखिला कर रहा है, वो मैं देखका अलाभी बंदे अजीव है आप स्टार बंदे के साथ इस तरह कर रहे हैं लेकिन बहुत अच्छा लगा और जो मेंटेन किया के तिना चीजें वो बहुत कमाल की चीजिए अच्छा बाई कितना खुश लागा था है, यह चीज़ तो भई मैंचन रही थी, कि सामसारक भई पाकिसान में ना इस लेवल क जो मंदर नहीं है हलांके हैं जाने हैं जाने हैं जाने हैं इस तरह होगा तो बहुत कितना पड़ा पनाओ किस तरह का अलिशान में पनाओ और यह एक लेवल है तया मुश भई साहिं में जो मंदर बची है है जो प्रशा ही हैं चोटे मॉट अंकी मुझर मनथ भीने कि हमने कहीं कर देख के भी हैं ठाइमे अची खा से नहीं होगा है तो हमारे मैं आंक दाख पर जान अगर गजाते हैं और खाना काब उनके लिए लिए उनके ना में मु वो बताईएगा और भाई बताईएगा किया थे तो वो इंसान ही तो क्या ऐसे उनकी पूजा करना चीक है या नहीं आप बताईएगा मिलतरी मुझे के साथ अबतर के लिए जाज़त दें